नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Eduncle UGC NET Ki Taiyari में, जहां मैं आपकी अपनी Shruti Jain, your Eduncle exam mentor, आपके सामने आज part fourth of that particular video लेकर आई हूं, जहां मैं बात करूंगी paper analysis, unit wise marks distribution, UGC NET general paper one के बारे में। आप जानते हैं इससे पहले मैंने तीन वीडियोस बनाए हैं, जिसमें पहले पार्ट में मैंने बात करी थी complete syllabus and important topics की। इसमें मैंने आपको पूरे दस यूनिट में पूरा सिलेबस बताया था कि किस टाइप का सिलेबस कैसे किस यूनिट में डिवाइडेड है, पूरा UGC NET general paper one का। पार्ट सेकंड में मैंने बात करी थी स्टडी प्लान की, कि आप NTA UGC NET general paper one अगर आप दे रहे हैं तो क्या स्टडी प्लान रहना चाहिए, किस तरह की स्ट्रैटेजीज आपको अप्लाई करनी चाहिए, वो सारी बात मैंने करी है सेकेंड पार्ट में। थर्ड पार्ट में अगर मैं बात करूँ तो मैंने वो बताया कि how to prepare for general paper one, जहाँ जहाँ पे मैंने काफ़ी सारी टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर की है, आपको सक्सेस की सक्सेस मंत्र सब बताया है, कैसे आप पेपर अटेम्प्ट करते हैं। तो अगर आपने अभी तक ये तीनों वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, तीनों का लिंक्स गिवन है, वहां जाकर आप तीनों वीडियोस देख सकते हैं। और आज जो पार्ट फोर्थ मैं लेकर आई हूँ उसमें मैं बात करूंगी average question, level of difficulty, type of questions and most important sub topics के बारे में, कि हर पर्टिकुलर टॉपिक जो मैंने यूनिट्स आपको पार्ट वन में बताई थी उनमें क्या एवरेज नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं पर्टिकुलर यूनिट में से, क्या Difficulty Level रहता है, इन सब के बारे में आज हम डिटेल में बात करेंगे। So stay tuned and let's begin with the first topic, that is teaching aptitude. Teaching aptitude की अगर मैं बात करूँ तो एवरेज नंबर ऑफ क्वेश्चंस की अगर हम बात कर लेते हैं तो वो है छः क्वेश्चन आते हैं, बारह नंबर का पेपर आता है जिसमें से छः क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाते हैं UGC NET general paper one में। अगर मैं Difficulty Level की बात करूँ तो easy to Difficulty Level, I can say easy to difficult level रहता है। सेकेंडली अगर हम बात कर लेते हैं Type of Questions की, तो डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं। छह क्वेश्चंस जो मैंने बताया उसमें से डायरेक्ट क्वेश्चंस आ सकता है, या फिर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस आ सकता है, मैच द फॉलोइंग क्वेश्चंस आ सकते हैं, थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस आ सकते हैं, multiple correct option based question आ सकते हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चंस जो है इस पर्टिकुलर टॉपिक में से आ जाते हैं। अगर मैं बात कर लेती हूँ कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सब टॉपिक क्या रहता है इस पर्टिकुलर टॉपिक में से, जो है टीचिंग एप्टीट्यूड, तो आपके सामने देख सकते हैं लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक्स, जिसमें से characteristics of adolescent and adult learners, ये जो टाइप के आप जानते ही होंगे, ये सारा सिलेबस आप पढ़ रहे हैं, आप तैयारी कर रहे हैं UGC NET general paper one की, तो आप इन सारे टॉपिक्स से फेमिलियर होंगे। और जैसे मैंने फर्स्ट पार्ट में बताया है डिटेल में इन टॉपिक्स को, तो आपको और अच्छे से नॉलेज हो गई होगी इन सारे टॉपिक्स के बारे में। जैसे methods of teaching in institution of higher learning, evaluation system, ये सारे टॉपिक्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है टीचिंग एप्टीट्यूड वाले टॉपिक में से। सेकेंडली अगर हम बात कर लेते हैं रिसर्च एप्टीट्यूड की, तो रिसर्च एप्टीट्यूड में से एवरेज नंबर ऑफ क्वेश्चंस वो अगेन सिक्स क्वेश्चंस आ जाते हैं, वही ट्वेल्व नंबर का पेपर होता है। ईजी टू मॉडरेट लेवल इसका Level of Difficulty हम कह सकते हैं कि इसमें ईजी टू मॉडरेट लेवल के टाइप के क्वेश्चंस आते हैं।
वही सेम डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाता है, what is so and so, what is research aptitude, what is this, this is type of direct questions आता है। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आपने देखा होगा कि जहां आपको एक स्टेटमेंट दे दिया जाता है, आपको कंक्लूजन दे दिया जाता है, and then you have to choose कि ये ऑप्शन, ये कंक्लूजन सही है, ये कंक्लूजन सही है, कौन सा दोनों ऑप्शन सही है। This is how statement based question आपको पता होगा। अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर्स भी देखे तो आपको पता होगा कि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन क्या होते हैं। अगर आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। Eduncle will always provide you those questions. So this is how you know uh, statement based questions आ जाते हैं। Match the following based questions, assertion and research, assertion and reason based, multiple correct option based questions. This is type, this type of questions you know comes in from the topic research aptitude. And अगर मैं इसके मोस्ट important जो कि easy and scoring, जो अच्छे से आप प्रिपेयर कर सकते हैं और जो काफ़ी ईजीली प्रिपेयर हो सकते हैं, काफ़ी स्कोरिंग भी हो सकते हैं, आप अच्छे से नंबर गेन कर सकते हैं, उन Topics की अगर मैं बात करूँ, जैसे टाइप्स ऑफ रिसर्च हो गया, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, मैंने आपको बताया थ्योरी इज अ थिंग जिस वो काफ़ी स्कोरिंग होती है। अगर आपने पढ़ लिया, उसका कॉन्सेप्ट समझ लिया, आप उसको अपने वर्ड्स में फ्रेम करके लिख सकते हैं, तो थ्योरी लिटरली बहुत ईजी होती है। Research, the types of research, characteristics, methods of research हो गया, एक्सपेरिमेंटल, डिस्क्रिप्टिव, हिस्टोरिकल, ये टाइप्स ऑफ रिसर्च आपने पढ़ी होगी। थीसिस एंड आर्टिकल राइटिंग, ये अदर Topics है कि स्टेप्स क्या होते हैं, टाइप्स ऑफ टेस्ट क्या होता है। तो ये सारे टॉपिक अगर आपने एक बार पढ़ लिए तो ये क्वेश्चंस इनमें से लिटरली आते हैं। These are very important topics and ये काफ़ी स्कोरिंग होते हैं, आप इजीली इनमें से मार्क्स गेन कर सकते हैं। थर्डली रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, तो फाइव क्वेश्चंस आ जाते हैं, that is of ten marks, जिसमें आपको पूरा पैसेज पढ़ना होता है, then you are given with these some questions वो आपको सॉल्व करना रहता है। ईजी टू मॉडरेट इसका लेवल रहता है। And types of questions, direct questions और थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। ऑब्वियसली प्रैक्टिकलिटीज इन्वॉल्व नहीं है कॉम्प्रिहेंशन में, आपको थ्योरी ही बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में। और इसमें all questions of reading comprehension are directly related from passage, तो इसमें कोई अलग से हम नहीं कह सकते कि ये पर्टिकुलर टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें तो कॉम्प्रिहेंशन होता है जो आपको सॉल्व करना होता है, and then you know you have to give the answers of those particular questions which are asked from that passage. So learn, practice, revise, test, analysis के बारे में मैंने आपको थर्ड वीडियो में, सेकंड वीडियो में भी बात की थी। तो आप इस प्रैक्टिस को, इस स्ट्रैटेजी को समझिए जो Eduncle आपके सामने लेकर आता है। And if you want to join us, आपको पता है आपको कमेंट बॉक्स में जाना है या फिर आप हमें कॉल कर सकते हैं on this number that is eight double zero three double five double two double one, या फिर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। And you can you know gain all these type of benefits. किस तरीके से आप थ्योरी यूनिट्स पढ़ सकते हैं, कैसे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, कैसे आप वॉल्यूम प्रैक्टिस कर सकते हैं, दो दो तीन तीन यूनिट्स मिला के कैसे आप टेस्ट दे सकते हैं, प्रीवियस ईयर पेपर्स को एनालाइज कर सकते हैं, अपनी कैपेबिलिटी को एनालाइज कर सकते हैं टेस्ट के थ्रू, एंड कैसे आप अपने आप को एग्जाम रेडी पर्सन बना सकते हैं। सो फॉर दिस अभी आपके लिए UGC NET general paper one में फिफ्टी परसेंट ऑफ चल रहा है। If you want to avail this offer, don't wait and click on this link. This link is mentioned there in the description box as well. तो इस लिंक पे क्लिक कीजिए एंड फिफ्टी परसेंट ऑफ जो चल रहा है UGC NET General Paper 1 पे उसको जल्दी से जल्दी अवेल कर लीजिए so that you can gain all the benefits, क्योंकि एग्जाम जो है वो आने ही वाला है, तो जल्दी वेट मत कीजिए and you can avail these type of benefits. Fourth topic जो है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन में से एवरेज नंबर ऑफ क्वेश्चंस की अगर बात करें तो 5 क्वेश्चंस आ जाते हैं जो कि 10 मार्क्स के होते हैं। Level of difficulty easy to difficult level रहता है। Type of questions, direct question, statement based question, तो इस टाइप के क्वेश्चंस कम्युनिकेशन वाले टॉपिक में से आपको देखने को मिल जाते हैं। <clears throat> अगर हम बात करें Most Important Subtopics की, इफेक्टिव कम्युनिकेशन हो गया, वर्बल नॉन वर्बल जो टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन होते हैं, the intercultural and group communications, classroom communications, mass media and society, what is communication. ये बहुत ईजी है, बहुत स्कोरिंग है। I am again saying काफ़ी अच्छे से आप इनमें से मार्क्स गेन कर सकते हैं। Okay, so if I now talk about mathematical reasoning and aptitude, तो एवरेज नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है 6 क्वेश्चंस ऑफ 12 मार्क्स आ जाता है। Level of Difficulty की अगर हम बात करें, ईजी टू मॉडरेट लेवल होता है। Type of questions conceptual, numerical, direct question, statement based questions आते हैं। आप जानते हैं कि किस टाइप के मैथमेटिकल रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड एक प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आ जाते हैं, इसमें किस टाइप के क्वेश्चन जिसमें कॉन्सेप्ट होता है, कुछ ना कुछ कोड लगता है, उस टाइप के क्वेश्चंस इसमें दिख जाते हैं। न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चन इसमें आ जाता है। तो ये सारे हैं जो सब टॉपिक्स हैं जो मैथमेटिकल रीजनिंग के इंपॉर्टेंट सब टॉपिक्स हैं, जैसे कि fraction, time and distance, ratio, proportion and percentage, profit loss, number series, letter series. इस टाइप के क्वेश्चंस आपको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेने हैं so that you are able to give your best in this UGC NET General Paper 1 from this particular topic. Now if I talk about logical reasoning, इसमें से 4 क्वेश्चंस आ जाते हैं 8 मार्क्स के। मॉडरेट टू डिफिकल्ट इसका लेवल रहता है। थ्योरी बेस्ड, डायरेक्ट क्वेश्चन या स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। Logical reasoning is a thing जिसमें हर एक क्वेश्चन में लॉजिक लगता है, हर डिफरेंट टाइप ऑफ लॉजिक हर क्वेश्चन में लगते हैं। तो आपको ये बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लेना चाहिए, इसकी काफ़ी अच्छे से प्रैक्टिस करनी लेनी चाहिए। आपने देखा होगा कि P implies Q, Q implies R, therefore P implies R, इस टाइप के क्वेश्चंस जो है हमने पहले भी किए हुए होते हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चंस हैं जिसमें अलग अलग टाइप का लॉजिक लगता है। Evaluating and distinguishing deductive and inductive reasoning, this is a very important subtopic if I talk about logical reasoning topic. So this pramanas, fallacy, then this is are the questions जो इसमें से आते हैं and these are very important, so you must get it done thoroughly. Now if I talk about data interpretation, another important topic and another easy to gain, I mean easy to gain a lot of good marks एक टॉपिक uh, होता है। 5 क्वेश्चंस आते हैं 10 मार्क्स के, easy to moderate इसका लेवल रहता है। Then calculation, average based questions, formula based questions, tabulation based questions, graph based questions, इस टाइप के क्वेश्चंस इसमें से आते हैं। आपने देखा होगा ये bar graph, bar graph, bar graph, pie charts और ये जो ग्राफ के क्वेश्चंस है ये आपने पहले भी किए होंगे और इसमें UGC NET General Paper 1 में भी इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तो these are the topics, जैसे ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सब टॉपिक की अगर मैं बात करूँ, data interpretation, data and governance, graphical representation, तो ये बहुत ईजिली आप स्कोर कर सकते हैं इनमें मार्क्स। आप अच्छे से प्रिपेयर कीजिए and Go with your you know a thorough preparation in the exam. Now if I talk about information and communication technology, that is ICT, तो average number of questions, चार questions आते हैं, that is of 8 marks. Level of difficulty की अगर मैं बात करूँ तो easy to moderate level होता है। And type of questions किस टाइप के आ जाते हैं, direct question, assertion and reason based questions, match the following based questions and statement based questions. Again statement based questions मैंने आपको जो बताया, जिसमें आपको स्टेटमेंट दे दिया जाता है, कंक्लूजन दे दिया जाता है and you have to find out which is the best. So I mean which is the which option is correct. तो these are the important sub topics जैसे ICT, general abbreviations and terminology, digital initiatives in higher education, basics of internet hardware, language of computer. तो these are the topics जो theoretical form में आ जाते हैं and statement based में आ जाते हैं। तो आप इन topics को अच्छे से cover कर लीजिए, अच्छे से prepare कर लीजिए। Now if I talk about people development and environment, that is the ninth topic. So average question आते हैं, 5 questions आ जाते हैं 10 marks के। Level of Difficulty की अगर मैं बात करूँ तो easy to difficult level रहता है। Type of questions, direct question, match the following based, multiple correct option based, statement based questions, इस टाइप के क्वेश्चंस जो है वो आ जाते हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक में से। तो आप इसको भी अच्छे से प्रिपेयर कीजिए। जैसे इंपॉर्टेंट सब टॉपिक की अगर मैं बात करूँ तो है development and environment, environmental issues, कुछ एक्ट्स आपने पढ़े होंगे जैसे एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट। अगर आप अभी पढ़ रहे हैं, आप अच्छे से प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको ये टॉपिक्स बहुत फेमिलियर होंगे। तो these are the topics जो आप अच्छे से कर लीजिए so that you can gain good marks. So this is one of the topic, जैसे environmental protection act, national action plan, ये हमने पढ़ा है, इनके बारे में हम कहीं ना कहीं जानते हैं, हमारे क्लासेस हमने जो स्कूल टाइम में पढ़ा है उसके बारे से, उसके उस टाइम से भी हम जानते हैं। These are very easy topics to go through and very easy to score marks. So 10th topic की अगर मैं बात करूँ, that is higher education system, that is 4 questions आ जाते हैं out of 8 marks, of 8 marks I can say. Level of difficulty is easy to moderate level. Type of questions, direct question आ जाता है, थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस आता है, multiple correct option based questions इसमें से आ जाते हैं। And if I talk about the most important sub topic, that is you know जो आपको करना चाहिए, that is evolution of higher learning and research in post independence India, professional, technical and skill based education, and बाकी सारे टॉपिक्स आप देख सकते हैं यहाँ पे। These are very important topics जो आपको करना चाहिए and you must go with them in a very thorough manner so that you can gain lot of good marks. आपको कोई भी हेल्प चाहिए, you can drop it in our comment box. आपका कोई भी डाउट है, कोई भी कंसर्न है, do let us know in our comment box और you can call us on this number and clear your doubt. So इसके अलावा अगर आपको कोई भी हेल्प चाहिए, कोई भी डाउट क्लियर करना है, तो आप ये जो डेमो क्लास है वो बुक कर सकते हैं। How you can book from by clicking on this link. ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी गिवन है, वहाँ जाइए, इस लिंक पे क्लिक कीजिए एंड अपनी बुक कीजिए, डेमो क्लास बुक कीजिए जो कि एब्सोल्युटली फ्री है and you can learn about all these topics really well. So Give your best, do your best and with Eduncle करो लाइफ की तैयारी।
Now install all new Eduncle mobile app for a holistic learning experience of your higher education. From doubt solutions, preparation notes, exam updates, and practice questions. Get all of these under one roof. Follow our social media for latest exam notifications and share your concerns with us through WhatsApp. Like the video, subscribe the channel and comment your suggestions down below. With Eduncle करो लाइफ की तैयारी।